राम के वचन सुनने के पश्चात सुग्रीव ने प्रेम के साथ अग्नि को साक्षी मानकर श्री राम के साथ मित्रता की और फिर उन्होंने राम को वाली के साथ वैर को बताया। सुग्रीव बहुत दुखी मन से श्री राम को यह सब बतलाया। उस समय राम ने प्रतिज्ञा की कि वह वाली का वध करेंगे। उसके पश्चात सुग्रीव ने वाली के बल का वर्णन किया और उसी समय सुग्रीव सोच रहे थे कि राम का बल उनके समान है या नहीं, यह शंका उनको मन में आई। उनकी परीक्षा हेतु सुग्रीव ने दुंदुभी नामक एक राक्षस का विशाल पर्वत स्वरूप काय दिखलाया। महाबली श्री राम विस्मय से मुस्कुराते हुए दुंदुभी के शरीर को अपने पांव के अंगूठे से दस योजन दूर फेंक दिया।